आर्यभट्ट प्रश्न और उत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, आर्यभट्ट एक प्रसिद्ध किसान थे, तो यह कथन गलत है। वह एक साइंटिस्ट थे और अपने देश के लिए बहुत कुछ किए थे। दूसरा प्रश्न है, वे पाटलिपुत्र के रहने वाले थे, ये भी गलत है, वे पाटलिपुत्र के रहने वाले नहीं थे। तीसरा प्रश्न है, आर्यभट्ट भारत के पहले व्यक्ति थे जिन्होंने कहा था पृथ्वी अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है, ये बात सही है। और चौथा प्रश्न है, चांद के प्रकट होने तथा पूरा गायब होने के मध्य एक निश्चित अवधि होती है, यह बात आर्यभट्ट ने कही थी, तो यह कथन एकदम सही है। आगे प्रश्न है, आर्यभट्ट ने कौन-कौन सी चीज़ें खोजी? उत्तर लिखेंगे, उन्होंने बहुत सारी चीज़ों का खोज किया। उसमें से पहला है, उन्होंने ग्रह के विषय में कहा पृथ्वी की छाया पर चंद्रमा पड़ती है तो चंद्र ग्रहण तथा चंद्रमा की छाया जब पृथ्वी पर पड़ती है तो सूर्य ग्रहण होता है। दूसरा है, उन्होंने रवि मार्ग का पता लगाया। तीसरा, शून्य की उपयोगिता को प्रतिपादित किया। और चौथा है, ज्यामिति से संबंधित त्रिकोण का कोण की सीमित की नई पद्धति का खोज किया। और पांचवा है, तारामंडल स्थित है और पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और पृथ्वी गोल है। यह आर्यभट्ट की खोजों में से एक है। आगे प्रश्न है, अंधविश्वास से आप क्या समझते हैं? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम आर्यभट्ट। सच्चाई से परे सिद्धांतों को मानना अंधविश्वास कहलाता है। जैसे आर्यभट्ट से पूर्व पृथ्वी की स्थिति माना जाता था, उस समय लौकिक मत के अनुसार पृथ्वी को गतिशील कहना पाप समझा जाता था। मतलब उस समय अगर कोई कह देता था कि पृथ्वी गतिमान है तो वह पाप का समान हो जाता था, पाप के बराबर हो जाता था। लेकिन आर्यभट्ट वैज्ञानिक तथ्यों से परे परंपराओं परंपराओं का अध्ययन किया और उन्होंने यह माना कि यह अंधविश्वास है और उन्होंने इसे प्रतिपादित कर दिया कि यह क्या है, अंधविश्वास है। क्या है? अंधविश्वास है।
आगे प्रश्न करेंगे हम लोग तो है निम्नलिखित के प्रश्नों के उत्तर वाक्यों में देना है। क्या करना है? वाक्यों में देना है। तो पहला प्रश्न है, आर्यभट्ट का सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण के विषय में क्या मानना था? उत्तर लिखेंगे, आर्यभट्ट का सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण के विषय में मानना था कि जब चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ती है तब सूर्य ग्रहण होता है, और जब पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है तो चंद्र ग्रहण होता है। दूसरा प्रश्न है, आर्यभट्टीय किन विषयों पर लिखा गया ग्रंथ है? आर्यभट्टीय गणित तथा आकाशीय पिंडों के विषय पर लिखा गया एक बहुत बड़ा ग्रंथ है। तीसरा है, रवि मार्ग किसे कहते हैं? तो उत्तर लिखेंगे, सूरज, चांद तथा नक्षत्र जिन मार्गों से यात्रा करते हैं उसे हम रवि मार्ग कहते हैं। और अंतिम क्वेश्चन है, आर्यभट्ट ने जब आर्यभट्टियम की रचना की उस समय उनकी उम्र कितनी थी? तो उत्तर लिखेंगे, आर्यभट्टीय की रचना के समय आर्यभट्ट की उम्र मात्र तेईस साल थी। तो आज हम लोग आर्यभट्ट प्रश्न और उत्तर किए हैं जो कक्षा सात के विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण होगा।